चलिए स्टूडियम्स स्टार्ट करते हैं आज पॉलिटी की बेसिक से फर्स्ट क्लास सबसे पहले हमें पता होना चीए कि पॉलिटी के पिता किसे कहा जाता है फादर ओफ पॉलिटी तो फादर ओफ पॉलिटी कहा जाता है एरिस्टोटल को एरिस्टोटल को इन्हें हिंदी में अरस्तू भी कहा जाता है अगर बात करें हम इंडियन पॉलिटी की तो इंडियन पॉलिटी के पिता कहा जाता है बी आर अमबेद कर को बी आर अमबेद कर तो हमें पिता तो पता चल गया अब हम बात करते हैं कि पॉलिटी की हैंड रिटन होना कब स्टार्ट हुई इसके बाद इसकी फर्स्ट मेटिंग कब हुई तो हम बिल्कुल बेसिक से डिसकस करेंगे पॉलिटी के बारे में तो जो पॉलिटी है वो हैंड रिटन होना स्टार्ट हुई थी कैबिनेट मिशन के बाद केमिनेट मिशन प्लान था यह था 16 मैं 1946 में इसके बाद पॉलेटी हैंड रिटन होना स्टार्ट होई थी तो यह भी था थाना कि किसी ने कहा होगा कि पॉलेटी आपके इंडिया में भी कोई सविधान होना चाहिए कोई Constitutional Assembly होनी चाहिए यह सुझेस्ट किया था UK के PM थी UK के PM एटली उन्होंने सुझेस्ट किया था कि इंडिया में भी कोई Constitutional Assembly होनी चाहिए तो उस टाइम तीन परसन आये थे पैथिक लोरेंस एवी अलेक्जेंडर और Stand for Crips Stand for Crips तो इसमें पैथिक लोरेंस थे जो वो हैड थे पैथिक लोरेंस हैड थे और ये Secretary of India थे Secretary of India ये चीज आपको दोस्तों किसी भी YouTube चैनल ने कहीं पे भी नहीं बताई होगी किसी भी अकैडमी में और एवी अलेक्जेंडर थे ये नोसेना के अध्यक्ष थे नोसेना के अध्यक्ष थे और जो stand for creeps थे ये विपार बोड के थे विपार बोड के अध्यक्ष थे तो इसे याद करने की trick क्या है इससे हम याद करेंगे trick से याद करेंगे pass ये trick है इसको याद करने की P से पैथिक लोरेंस और A से A.V. Alexander S से stand for creeps फिर से repeat कर देता हूँ इससे याद करने की trick है pass P से पैथिक लोरेंस A से A.V. Alexander S से stand for creeps इससे एक्सर question पूछा जाता है कि जो head थे इन तिनों में cabinet mission plan में उसकी अध्यक्षता किस ने की थी तो वो की थी पैथिक लोरेंस ने और इसका मुख्य उदेश्य क्या था इसका मुख्य उदेश्य था सविधान सभा का गठन करना सविधान सभा का गठन करना और बात करते कि इसकी फर्स्ट मीटिंग की फर्स्ट मीटिंग थी जो वो हुई थी इसकी 9 देसेंबर 1946 को इससे पहले हमारे इंटेरिम गवर्मेंट बन चुकी थी इंटेरिम या टेंप्रेरी वो कब बनी थी? वो बनी थी 2 सेप्टेंबर 1946 को उसमें कुछ में जो है लीडर थे उनके बारे हम डिसकस कर लेते हैं जो होमनिस्ट थे होमनिस्ट थे वो थे सरदार वल्ला भाई पटेल और जो फूड एंड एग्रिकल्चर थे फूड एंड एग्रिकल्चर वो थे डॉक्टर राजेंदर परशाद और जो फाइनांस मिनिस्टर थे वो थे ल्याकत अली और जो एक्स्टरनल अफेर थे एक्स्टरनल अफेर थे वो थे हमारे जेल नहरू जो पहले परधान मंत्री भी हुए हैं जेल नहरू और रेलवे मिनिस्टर थे जो रेलवे मिनिस्टर थे वो थे असफ अली रेलवे के बाद आता है लेबर मिनिस्टर वो थे हमारे जग्जीवन राम और डिफेंस मिनिस्टर वो थे बलदेव सिंग और एजुकेशन मिनिस्टर वो थे हमारे सी राजे गुपलेचारी फिर से मैं आपको रिपीट करवा देता हूँ जो होमिनिस्टर थे वो थे हमारे सरदार वल्ला भाई पटेल फूड एड एग्रिकल्चर थे वो थे डॉक्टर राजिंदर परसाद और जो फाइनास थे वो थे ल्याकत अली एक्स्टरनल अफेर मिनिस्टर थे वो थे जेल नहरू और जो रेलवे मिनिस्टर थे वो थे हमारे आसाफाली और जो रेलवे थे वो थे जगजीवन राम डिफेंस थे वो थे बलदेव सिंग और जो एजुकेशन मिनिस्टर थे वो थे सी राजय को पली चारी ये थे हमारे interim ये temporary government के minister ये हमने इस इलिए डिस्कस किया है क्योंकि exam में अक्सर पुछा जाता है कि हमारे first education minister कौन थे जो interim government के तो उस time सी राजय को पली चारी थे करते हैं आगे उसकी first meeting के बारे में discuss first meeting मैंने बताई दिया आपको कि 9 दिसंबर 1946 को हुई थी तो इस meeting में जो सारे के सारे minister थे वो कहां ही कठा हुए थे न्यू डेली में न्यू डेली में ही कठा हुए थे और इस meeting की जो है head कौन थे या president किसे चुना गया था वो चुना गया था डोक्टर साचिदा नंद सिना को डोक्टर साचिदा साचिदा नंद सिना इनको head इसलिए चुना गया था क्यूंकि ये उस meeting में सबसे oldest person थे उस meeting में सबसे oldest person डोक्टर साचिदा नंद सिना थे जो हमारे पहले temporary president भी हुए है डोक्टर साचिदा नंसिना पहले temporary थे जो president भी हुए है president भी हुए हमारे इसके बाद इसकी second meeting की बात करें तो second meeting हुई थी इसकी 11 दिसंबर 1940 को इसकी पहले meeting 11 दिसंबर 1940 को भी थी इस meeting के head थे डोक्टर राजिंदर परशाद राजिंदर परशाद यह हमारे पहले permanent president बने थे permanent president बने थे राजिंदर परशाद डॉक्टर सचेदान सिना थे वो दो दिन के लिए ही रहे थे हैड दो दिन के लिए हैड रहे थे उसके बाद इनको हटा दिया गया था और डॉक्टर राजिंदर परशाद को पर्मानेंट हैड बना दिया गया था इसके बाद इनको सभी मेंबर की मिनिस्टर की सहमती से एड़ बनाया गया था पर्मानेंट प्रेजिडेंट चुना गया था सभी की सहमती से चुना गया था और 13 दिसंबर 1946 को पंडिक ज्वारला नहरु ने ज्वारला नहरु ने डॉक्टर राजिंदर प्रशाद को एक अब्जेक्ट रेजुलूशन पेस किया था अब्जेक्ट रेजुलूशन अब्जेक्ट रेजुलूशन पेस किया था वो क्या था वो एक वाइट पेपर था वाइट पेपर था, उसके कुछ aim और object लिखे हुए थे जो की आगे जाकर हमारा प्रियम्बल बना उसके कुछ aim और object ले जो की आगे जाकर हमारा प्रियम्बल बना और exam में अक्सर question पूछा जाता है कि object resolution पे first time debate किस date को हुई तो वो first time debate हुई थी जो वो हुई थी 22 January 1947 को 22 January 1947 को first time उसके debate हुई थी और अभी तक हमारा प्रियम्बल है वो एक बार ये amend हुए है 42nd amendment थी और 1976 में उसमें एक बार ये amend हुए है only one time और प्रियम्बल स्टार्ट कहां से होता है with the people of people of India I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइप करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें पास लगे बेल आइकन को जुरूर दबाएक ताकि आपको मिल सके हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर